हाय फ्रेंड्स, सबको नमस्कार। Please subscribe my channel, support में। पिछले सैटरडे मेरा स्कूटर का एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था। एक्चुअली एक कुत्ता अचानक सामने आ गया था, उसको बचाने के लिए सडन ब्रेक मारा तो नीचे रेत था, स्किट हो गया, पूरी तरफ से डैमेज हुआ है। एक साइड का पूरा पैनल मतलब ख़राब हो गया। मेरे को खास कुछ चोट नहीं लगा, मैं तो सेफ था, मैं साइड में आ गया था। ये गाड़ी का वन साइड पूरा ये हो गया। ये सामने का पैनल ज़्यादा डैमेज हुआ था और यहाँ का भी, यहाँ कुछ पता नहीं कैसा लगा, यहाँ का भी हो गया जो डैशबोर्ड का। बाकी ठीक ठाक काम कर रहा है, लेकिन इसको पूरा स्क्रैचेस हुआ। मैं आईसीआईसी का उस टाइम जीरो मतलब डिप का इंश्योरेंस लिया हूँ। क्लेम करने के लिए आप जो इंश्योरेंस का आईसीआईसी का जो कस्टमर केयर नंबर है, मैं नीचे लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप लोड कर सकते हैं। उसको कॉल करना है, आप अपना प्रॉब्लम बताना, नहीं है तो आप सर्विस सेंटर में एक बार जाके बताने से सर्विस बंदा आएगा आपको पिकअप करने के लिए, लेके जाएगा। उसका सारे पार्ट्स का फ़ोटो निकाल के आप खुद ही भी अपलोड कर सकते हैं, वो लिंक भेजेगा। अदरवाइज ये खुद ही ओला सर्विस सेंटर वाला भी आपको अपलोड करके, दो दिन लग गया मेरे को अप्रूवल आने के लिए। टोटल एस्टिमेशन था चौदह हज़ार पाँच सौ कुछ था। इसमें जो नीचे का जो बेल्ट का कवर भी स्क्रैचेस हुआ था उसको भी चेंज करना करके बता रहा था। और एक साइड के ग्रेवल सब मिला के पूरा खोल दिया है ये वर्कशॉप में। ये इतने पार्ट्स पूरा चेंज किया हुआ है। खाली एक साइड वाला पैनल हो और राइट साइड का, और उसका नीचे वाला फुटरेस्ट वाला वो छोटा दो पैनल छोड़ दिया, बाकी सारे चेंज हो गया। इसमें इनर पैनल भी चेंज हो गया। ये पूरा इस तरह खोल के फिर सारे पार्ट्स को असेंबल किया हुआ है। मेरा हाथ का जो पैसा लगा था मेरे को सिक्स हंड्रेड थर्टी रुपीज़ कुछ लगा। साथ में ब्रेक पैड्स भी चेंज कराया था, दस हज़ार हो गया। रियर का ब्रेक पैड चेंज नहीं हुआ था। सारे मिला के मेरे को तेरह सौ अस्सी रुपया में पेड किया हूँ, बाकी इंश्योरेंस की तरफ से क्लेम हुआ। ये छः सौ तीस रुपया जो स्क्रू से सब लगता है उसके लिए, वो तो स्टिकर अभी लगाना पड़ेगा, पुराना स्टिकर वाला पैनल चेंज हो गया। और उस साइड का भी स्टिकर निकलवा दिया मैं, वो भी काफ़ी गंदा हो गया था, इसको लगवा देते हैं दोबारा। चलिए लगवा दिया, घर में आ गया हूँ। एक चीज़ अच्छा लगा, शुरू शुरू में हम लोग को काफ़ी ज़्यादा पैनल गैप था, इस साइड का पैनल चेंज नहीं हुआ, ये छोटा वाला यहाँ पर वो पैनल गैप पहले से थोड़ा कम हो गया, लेकिन जो लेफ़्ट साइड का पैनल है बिल्कुल एकदम जीरो गैप का आ गया, देख सकते हैं कोई भी गैप नहीं है इसमें। वो लोग बोल रहा था सर उधर का चेंज कर ले तो वो भी कवर हो जाएगा, मैं बोला अभी ठीक ठाक है, उसका इंश्योरेंस में नहीं आएगा बोल रहा है। एक स्टैंड भी नया चेंज करके दिया हुआ है।
ये पूरा दोनों पैनल, एक ऊपर वाला पैनल ज़्यादा महंगा है तीन हज़ार आठ सौ का, और ये नीचे का जो बेल्ट का इसका भी स्क्रैचेबल इसका भी चेंज किया हुआ, ग्रेवल के भी चेंज किया हुआ। ये पूरा लंबा पैनल है, इसका भी चेंज किया हुआ है। ये इंटरनल पैनल ये भी चेंज किया हुआ है। यहाँ पर पहले एक निशान लगा हुआ था उसका भी चेंज किया हुआ है। एक मिरर भी चेंज कर दिया, ब्रेक लेवर भी। जो नया आया उसका बुश थोड़ा बड़ा है, ये पुराना वाला बुश है उसका छोटा है। अभी फटाफट में जो उसका प्रोटेक्टर है फिट कर देते हैं, पहले खोल के देना पड़ा था। देख सकते हैं गैप्स उस साइड के बिल्कुल गैप नहीं है, जो नया पैनल जो डाला, और ये पुराना वाला के तो गैप तो रहेगा रहेगा। ये नीचे वाला पीस एक ग्यारह सौ का कुछ है, वो चेंज करने से सारे मतलब फिट हो जाएगा, अभी भी चलेगा। मेरा गिव अवे का मैं दो तीन दिन में अनाउंसमेंट करूँगा। आप इसके वीडियो का लिंक जो मैं नीचे दूँगा, आप देख के कमेंट कर सकते हैं। जो भी लकी विनर होगा रैंडमली मैं पिकअप करके एक गिव अवे का मैं एक हफ्ता के अंदर ही उसको मैं गिव अवे दूँगा। लिंक नीचे दूँगा, ये फेवरेट accessories का, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं उसमें, यदि कोई देखा नहीं होगा तो। पहले मैं लेफ़्ट राइट का फिट कर लिया गार्ड, उसके बाद मेन गार्ड फिट कर देते हैं। कई आदमी बोल रहा था सर ये खुलता नहीं है, जुड़ता नहीं है, आप इस तरह करेगा तो ये जुड़ जाएगा। कटिंग प्लेयर की मदद से आप निकाल सकते हो। टाइट करना है तो कटिंग प्लेयर लगाने से क्या होता है, आपको थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है। और मेन बात है, जो जीरो डिप इंश्योरेंस नहीं किया, अभी क्या करना करके कई आदमी पूछ रहे हैं, उसको आप दोबारा कर सकते हो, नहीं तो फिर अगले रिन्यूअल में आपको जीरो डिप का करने से आपका करेक्ट परफेक्ट हो जाएगा। जो भी दो बार साल में दो बार आप क्लेम कर सकते हो, टोटल अप टू वन लाख तक आपका इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो जाता है तो मेजर एक्सीडेंट से लेकर छोटा एक्सीडेंट सारे इसमें क्लेम कर सकते हो आप। मैं लास्ट में बिल दिखाऊंगा आपको, ये पूरा बिल है मेरा रेयर ब्रेक का साथ में टोटल अमाउंट पड़ा है मेरे को थर्टीन हंड्रेड एटी रुपीज़ है। ब्रेक का सात सौ रुपया, मेरा सिक्स हंड्रेड कुछ चार्जेस जो स्क्रूस नट लगते हैं वो हमको पे करना पड़ता है। मैं आई सी आई सी के लिए हूँ, एक्वा का भी अच्छा करके बता रहा है। चलिए एक छोटा सा वीडियो था आप लोग शेयर कर रहे हैं, यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो please subscribe my channel, support में। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, सबको नमस्कार, थैंक यू.